Hello friends, welcome back in my YouTube channel Margdarshan Academy. मैं yogesh आज के इस वीडियो के अंदर हम जो राजस्थान की vanaspati है उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं तथा राजस्थान के अंदर कौन कौन से प्रकार के वन पाए जाते हैं या वन सम्पदा है उसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं, बात करने वाले हैं। तो Natural vegetation के ऊपर हम बात करेंगे। तो ये जो है टॉपिक बहुत ही ईजी टॉपिक है, इस सभी एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसको देखते हैं। शुरू करने से पहले हम आपको बता देते हैं कि आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इसके पास एक बेल आइकन बना हुआ आएगा, उसको प्रेस करें और जो नोटिफिकेशन है आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं वन सम्पदा। तो शुरू करने से पहले हम देखते हैं कि जो उन्नीस सौ बावन है देश के अंदर जो पहली राष्ट्रीय वन नीति घोषित की गई थी, तो आपको ये उन्नीस सौ बावन सन है आपको याद रखना है। तो पहली बात आपके अंदर ये याद रखने कि उन्नीस सौ बावन है उसके अंदर जो देश की भारत की जो राष्ट्रीय नीति है वन नीति वो घोषित की गई थी। तो बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये, तो इसको आपको डायरेक्टली याद करना है। तो उन्नीस सौ बावन को, इस उन्नीस सौ बावन के तहत जो बातें कही गई थी उसमें पहली बात ये थी कि जो तैंतीस परसेंट भूभाग है टोटल का, तैंतीस परसेंट जो भूभाग है उस पर जो वन होने आवश्यक हैं। इस थर्टी, थर्टी थ्री को भी दो अलग अलग भागों में बांटा गया। इस थर्टी थ्री के अंदर यह बोला गया कि जो पर्वतीय भाग है वहाँ पे सात परसेंट होने ज़रूरी है और जो मैदानी भाग है वहाँ पे पच्चीस परसेंट होने ज़रूरी है, ट्वेंटी फाइव परसेंट होने अनिवार्य है वन। तो यही उन्नीस सौ बावन के अंदर जो वन नीति आई थी उसके बाद उसके अंदर ये बोला गया कि थर्टी थ्री परसेंट पर वन होने आवश्यक है, जिसमें से सात परसेंट पर्वतीय भाग पर तथा पच्चीस परसेंट मैदानी भाग पर होने चाहिए। तो ये है पहली बात। तो दूसरी बात ये याद करने के जो सन उन्नीस सौ इक्यासी है इस वन नीति के अंदर जो संशोधन किया गया था इसके अंदर तीन नए शब्द जोड़े गए ताकि वनों को और बचाया जा सके, उनको सुरक्षित करा जा सके। तो उसके लिए तीन जो नए शब्द जोड़े गए थे वो थे वनों की सुरक्षा, वनों का संरक्षण तथा वनों का विकास। ये तीनों भी आपको याद रखने, डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि सन उन्नीस सौ इक्यासी के अंदर जो संशोधन किया गया था उसमें कौन से तीन नए शब्द जोड़े गए। तो सुरक्षा, संरक्षण और विकास। वनों की सुरक्षा करेंगे, वनों का संरक्षण करेंगे तथा वनों का विकास करेंगे हम। तो ये था देश के बारे में। तो अब राजस्थान के अंदर आते हैं। तो राजस्थान के अंदर जो पहला वन संरक्षण योजना चलाई गई थी वो जोधपुर रियासत से चलाई गई थी, सन उन्नीस सौ दस के अंदर चलाई गई थी। तो ये भी आपको बहुत इम्पोर्टेंट बात है, तो आपको याद रखना है कि जो राजस्थान के अंदर पहली वन संरक्षण योजना चलाई गई थी वो उन्नीस सौ दस के अंदर जोधपुर रियासत से चलाई गई थी। तो राजस्थान की जो पहली वन नीति आई थी वो थी फरवरी दो हज़ार दस के अंदर आई थी या घोषित की गई थी। तो ये भी आपको याद रखना है। इस वाले पेज के अंदर आपको सारी बातें याद रखनी है, डायरेक्टली इसमें कुछ भी या समझाने जैसा है नहीं। तो वन नीति दो हज़ार तेरह के अनुसार राजस्थान के अंदर जो टोटल भाग है देश का दस पॉइंट इकतालीस फोर एक परसेंट है। राजस्थान जो टोटल भूभाग है देश का उसमें दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत है। इसमें से जो सिर्फ चार पॉइंट पच्चीस भूभाग पर ही वन है हमारे राजस्थान के अंदर। ये दो हज़ार तेरह की जो वन नीति आई थी उसके अंतर्गत कहा गया था।
अब बात करते हैं राज्यों के अंदर कुल कितना वन है उनके बारे में डिस्कस करते हैं। तो राज्य का जो कुल वन क्षेत्र है वो बत्तीस हज़ार आठ सौ अट्ठाईस किलोमीटर है, वर्ग किलोमीटर। ये थोड़ा अपग्रेड आंकड़ा है। यदि 2013 की बात करें, 2013 वन नीति आई थी तो उसके अंदर जो क्षेत्रफल था वन का वो बत्तीस हज़ार सात सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर था। तो 2013 के अंदर बत्तीस हज़ार सात सौ सैंतीस वर्ग किलोमीटर था ये, जो अब बत्तीस हज़ार आठ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर हो गया है। तो परसेंटेज में भी देखा जाए तो ये अभी का परसेंटेज है वो nine point five nine, नौ पॉइंट पाँच नौ प्रतिशत है वनों का। दो हज़ार तेरह के अनुसार सात था और नौ पॉइंट पाँच सात प्रतिशत था। तो ये आप दोनों एग्ज़ाम में पूछे भी गए हैं, तो आपको याद करना है इसको। शायद ये जूनियर अकाउंटेंट 2013 में हुआ था, उसके अंदर ये आपको पूछा गया था नौ पॉइंट पाँच नौ। अब बात करते हैं राज्यों के वन क्षेत्र की दृष्टि से नौवां स्थान है। जो राजस्थान है इसका देश के अंदर जो वन क्षेत्र है इसकी दृष्टि से नौवां स्थान है। अब राज्यों के वनों को तीन भागों में बांटा गया है। जो राजस्थान में जो वन उनको तीन प्रकार के कैटेगरीज में रखा गया है। जो पहला वन है प्रकार है वो सुरक्षित वन है, दूसरा प्रकार वो आरक्षित वन है तथा तीसरा जो प्रकार है वो अवर्गीकृत वन है। इसमें से भी क्वेश्चन बनने के चांसेज है। तो जो सुरक्षित वन है वो लगभग अठारह हज़ार दो सौ वर्ग किलोमीटर है, जो लगभग 56 परसेंट यानी सबसे ज़्यादा है। सुरक्षित वनों ऐसा क्वेश्चन बन सकता है कि कौन से प्रकार वन है राजस्थान के सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, तो वो कौन सा है, सुरक्षित वन है। तो ये अठारह हज़ार दो सौ वर्ग किलोमीटर लगभग छप्पन प्रतिशत है टोटल का। जो सुरक्षित वन होते हैं इनमें कटाई व चराई वो है कर सकते हैं। ये जो सुरक्षित वन पाए जाते हैं सर्वाधिक बारह व करौली जिलों में पाए जाते हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। दूसरे प्रकार का जो वन है वो है आरक्षित वन। आरक्षित वन है वो है लगभग बारह हज़ार पाँच सौ वर्ग किलोमीटर के अंदर फैला हुआ है, लगभग थर्टी एट परसेंट है। इस आरक्षित वन के अंदर आपको कुछ भी या कटाई चराई कुछ भी करने के लिए अनुमति नहीं दी जाती है, पूर्णतः प्रतिबंध होता है यहाँ पे कटाई व चराई। ये जो सर्वाधिक है उदयपुर तथा चित्तौड़गढ़ जिले में पाए जाते हैं। जो तीसरे प्रकार का वन है वह अवर्गीकृत वन, लगभग इक्कीस इक्कीस सौ वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है, लगभग छः प्रतिशत यानी सबसे कम भाग में है। यहाँ पे कोई तरह का प्रतिबंध नहीं है। ये जो सर्वाधिक पाए जाते हैं बीकानेर तथा गंगानगर जिले में पाए जाते हैं। तो ये थे इनके प्रकार और कहाँ कहाँ पाए जाते हैं आपको ये याद रखना है, सर्वाधिक कौन कौन से जिलों में पाए जाते हैं।
अब बात करते हैं सर्वाधिक वन क्षेत्र जिला, कौन से जगह पे जो सर्व, कौन से जिले के अंदर सर्वाधिक वन पाए जाते हैं। तो सर्वाधिक जो वन पाए जाते हैं वो उदयपुर जिले के अंदर पाए जाते हैं, लगभग 4150 वर्ग किलोमीटर के अंदर। और सर्वाधिक कम है वो चूरू जिले के अंदर पाए जाते हैं। यहाँ पे वनों बहुत ही कम वन है चूरू जिले के अंदर, <coughs> सर्वाधिक कम वन पाए जाते हैं, लगभग इकहत्तर वर्ग किलोमीटर है यहाँ पे। अब यदि सर्वाधिक वन प्रतिशत जिलों की बात करें तो प्रतिशत के हिसाब से देखा जाए तो कहाँ पे है, तो उसके अंदर है जो सबसे ज़्यादा है वो है प्रतापगढ़ के अंदर है, लगभग 46.7 प्रतिशत जो यहाँ पे वन वनों का प्रतिशत है। जो सेकंड है वो है करौली, सेकंड प्रतिशत वाला जिला है वो करौली है, तो वहाँ पे लगभग बत्तीस पॉइंट सात प्रतिशत वन पाए जाते हैं। तीसरा जो है वो है बारह, लगभग बत्तीस के बराबर है। चौथा जो है सिरोही, लगभग इकतीस के बराबर है। तो ये आपको याद रखना है, प्रतापगढ़ है, फिर करौली है, फिर बारह है, उसके बाद सिरोही है। तो इनका क्रम आपको याद रखना है, क्रम पूछा जा सकता है। सर्वाधिक वन प्रतिशत वाले जिले हैं ये। अब सर्वाधिक कम वन प्रतिशत वाले जिले यहाँ पे कम वन पाए जाते हैं, तो वहाँ पर प्रतिशत वाले जिलों में देखा जाए तो सबसे कम है वो चूरू के अंदर पाए जाते हैं, लगभग पॉइंट चौवालीस प्रतिशत। उसके बाद जोधपुर के अंदर पाए जाते हैं वन पॉइंट जीरो सेवन प्रतिशत। उसके बाद नागौर के अंदर थर्ड है जो कम प्रतिशत वाले वन पॉइंट थ्री सेवन प्रतिशत पाया जाता है। और जैसलमेर के अंदर लगभग टू प्रतिशत पाए जाते हैं जो फोर्थ स्थान पे है। तो सर्वाधिक कम प्रतिशत वाले ज़िले हैं तो उसमें जो चूरू सबसे ऊपर है, उसके बाद जोधपुर का नंबर आता है, उसके बाद नागौर का नंबर आता है, उसके बाद जैसलमेर का। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको इसका भी क्रम पूछा जा सकता है। तो चूरू, जोधपुर, नागौर व जैसलमेर, इसको पैटर्न को आप याद रखना है ऐसे ऐसे, तो आपको ये याद हो जाएगा इजीली। तो सर्वाधिक कम वन प्रतिशत वाले ज़िले ये थे। अब बात करते हैं राजस्थान में कौन कौन से प्रकार के वन पाए जाते हैं। तो राजस्थान में चार प्रकार, पाँच, सॉरी, पाँच प्रकार के वन पाए जाते हैं, जिसमें सबसे पहला प्रकार का वन है वो शुष्क वन है, अर्ध या फिर अर्ध उष्ण भी इसको कहा जाता है, ड्राई फॉरेस्ट। ये रेगिस्तान वाले इलाके में पाए जाते हैं जहाँ पे जो बारिश है वो 25 सेंटीमीटर से या 30 सेंटीमीटर से भी कम होती है, वहाँ पे पाए जाते हैं। दूसरा है अर्ध शुष्क, जो इसके पास वाला इलाका है वो अर्ध शुष्क वाला कहलाता है या फिर अर्ध शुष्क उष्ण भी इसको बोलते हैं, सेमी ड्राई फॉरेस्ट भी कहा जाता है। तीसरे प्रकार का जो है मिश्रित प्रकार का वन है, जो आपको येलो कलर में दिख रहा है, ये मिश्रित प्रकार का वन इस क्षेत्र में पाया जाता है। चौथे प्रकार का जो वन है वो शुष्क सागवान वन है, जो जिसे ड्राई ट्री फॉरेस्ट भी कहा जाता है इंग्लिश के अंदर। तो ये और पांचवा जो लास्ट है वो है उपोष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, एवरग्रीन फॉरेस्ट है, जो इस इलाके में पाए जाते हैं, उदयपुर सॉरी माउंट आबू के आसपास वाले इलाके के अंदर।
तो ये थे वनों के प्रकार। इनको डिटेल में देखा जाए तो जो शुष्क वन है, यहाँ पे जो वर्षा होती है वो तीस सेंटीमीटर से भी कम होती है। यहाँ के जो मुख्य वृक्ष होते हैं वो कैर, कीकर, बैर, बबूल, कैक्टस आदि ये वृक्ष यहाँ पे पाए जाते हैं। यहाँ पे कुछ घासें भी पाई जाती है। इन घास में सेवन, धामन, मुरात, ये जो लाटी श्री क्षेत्र है जैसलमेर के अंदर, वहाँ पे ये घासें मुख्यतः पाई जाती हैं। उसके बाद जो दूसरा है वो है अर्धशुष्क, या जहाँ पे 30 से लेकर 50 सेंटीमीटर की वर्षा होती है वहाँ पे ये पाए जाते हैं। इनमें मुख्य धोकड़, खेजड़ी आदि के वृक्ष पाए जाते हैं इस वाले इलाके के अंदर। जो सबसे ये जो है बड़ा वनस्पति क्षेत्र है, यहाँ पे एरिया जो ज़्यादा है इस वाले प्रकार के वनों का, तो ये याद रखना कौन से वनस्पति टाइप का जो एरिया है वो सबसे बड़ा है। अर्धशुष्क प्रकार के वनों का एरिया सबसे बड़ा है। तीसरे प्रकार के जो वन है वो मिश्रित वन है, यहाँ जहाँ पे वर्षा पचास से सत्तर सेंटीमीटर हो तथा जहाँ ऊंचाई हो धरातल की 250 से लेकर 750 मीटर हो, वहाँ पे ये वन पाए जाते हैं। इनमें मुख्यतः जयपुर, अजमेर, राजसमंद, उदयपुर, चित्तौड़ वाले क्षेत्र जो है इनमें यहाँ पे ये वन पाए जाते हैं। इनमें बरगद, वुलर जैसे जो वनस्पति है इन, इन तरह के पेड़ यहाँ पे पाए जाते हैं इस प्रकार के फॉरेस्ट के अंदर। जो चौथा है वो है सदाबहार वन। सदाबहार वन जहाँ पे वर्षा की मात्रा 150 सेंटीमीटर हो तथा ऊंचाई वो 1070 से लेकर 1350 के बीच में हो, वहाँ पे इस प्रकार के वन पाए जाते हैं। तो इस प्रकार की जो परिस्थिति है वो माउंट आबू के बावन वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में मिलती है, तो वहाँ पे ये वन पाए जाते हैं। इनमें मुख्यतः सीरम, बेल, जामुन, बांस जैसी वनस्पति मुख्यतः पाई जाती है। जो लास्ट प्रकार का वन है वो है शुष्क सागवान का वन, जहाँ पे वर्षा की मात्रा सत्तर से लेके नब्बे के बीच में होती है, वहाँ पे ये वन पाए जाते हैं। मुख्यतः बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, झालावाड़ा क्षेत्रों में ये पाए जाते हैं। इनमें मुख्यतः बांस, सागवान, आम, महुआ जैसी वनस्पति पाई जाती है, मिलती है इस प्रकार के वनों के अंदर। तो ये राजस्थान के अंदर वनों के प्रकार थे शुष्क, अर्धशुष्क, मिश्रित, शुष्क सागवान तथा सदाबहार वन। इसके अंदर आपको बस नाम याद रखना है, आपको इजीली पता चल जाएगा कि शुष्क वन है तो मरुस्थल वाले जहाँ पे बहुत बारिश कम होती है वहाँ पे पाए जाते हैं। उसके पास वाले में अर्धशुष्क वन मिलेंगे, फिर उसके बाद मिश्रित वन मिलेंगे। आबू वाला इलाका थोड़ा ऊपर है और वहाँ पे वर्षा भी ज़्यादा होती है तो वहाँ पे सदाबहार वन मिलेंगे तथा इस वाले का इलाके के क्षेत्र से जो वहाँ पे बारिश होती है क्षेत्र से लेकर नब्बे सेंटीमीटर वहाँ पे सो सागवान वन मिलते हैं। तो ये था वनों के प्रकार। अब राजस्थान के अंदर कुछ और गौण वनस्पति पाई जाती है उनके बारे में देखते हैं। तो गौण वनस्पति वनस्पति के अंदर जो पहली है वो खस देखते हैं। जो आपको ये दिख रहा है इस वाले इलाके के अंदर ये जो वनस्पति है पाई जाती है खस प्रकार की। खस के अंदर खस जो यूज़ होती है वो इत्र बनाने के लिए काम आती है, सुगंधित होती है ये।
इत्र और शरबत सी शरबत भी इससे बना जाता है। यह मुख्यतः है जो टोंक, सवाई माधोपुर, दौसा, भरतपुर जिलों में पाई जाती है। मतलब इस वाले इलाके, आपको बस ये एरिया याद रखना है, खस इस तरफ मिलती है। दूसरा है खेर। यह कोटा, झालावाड़ा, बूंदी, उदयपुर क्षेत्रों में पाई जाती है। कुछ यहाँ पे उदयपुर वाले एरिया में मिलती है। येलो कलर में जो आपको दिख रहा है यहाँ पे ये मिलता है। खैर से कत्था प्राप्त किया जाता है इसकी छाल से, तो कत्था मिलता है। आपको क्वेश्चन में पूछ सकते हैं कि कत्था किस वनस्पति से प्राप्त होता है, तो वो खैर से प्राप्त होता है। तो येलो वाला जो आपको निशान दिख रहे हैं ये, तो यहाँ पे ये खैर मिलता है। तीसरी बात करते हैं तेंदुपत्ता। तेंदुपत्ता का जो यूज़ होता है वो बीड़ी बनाने में किया जाता है। जो ब्राउन कलर में आपको दिख रहा है ये इलाका, इस इलाके में तेंदुपत्ता मुख्यतः पाया जाता है। बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, चित्तौड़, उदयपुर, झालावाड़ा, बारां में मुख्यतः तेंदुपत्ता मिलता है। महुआ देसी शराब बनाने में काम लिया जाता है महुआ। इस वाले इलाका जो ग्रीन कलर आपको दिख रहा है यहाँ पे ये महुआ मुख्यतः पाया जाता है। डूंगरपुर, उदयपुर, सिरोही, चित्तौड़गढ़ ये मुख्य जगह है यहाँ जहाँ पे महुआ पाया जाता है। अगली बात करते हैं सालर। सालर जो अजमेर, राजसमंद, भीलवाड़ा, उदयपुर का ये क्षेत्र है, इस क्षेत्र में ये पाया जाता है। जहाँ पे ऊंचाई पचास से लेकर सौ सेंटीमीटर हो वहाँ पे ये मुख्यतः मिलता है। उसके बाद प्लास। प्लास जो है राजसमंद के पास मिलता है। जो प्लास प्रकार के वन है ये लाल और येलो कलर के होते हैं, पीले कलर के, तो इन, इसलिए इनको जंगल की ज्वाला भी बोला जाता है प्लास को। तो क्वेश्चन पूछ सकते हैं जो जंगल की ज्वाला किसे कहते हैं, तो प्लास को। और ये राजसमंद में पाया जाता है मुख्य रूप से। जो लास्ट है वो है गोंद। गोंद जो है जो बाड़मेर जिले के चौहटन जगह है वहाँ का जो फेमस है और मुख्य रूप से बाड़मेर में पाया मिलता है। और चौहटन जो यहाँ का प्रमुख जगह है जहाँ पे ये मुख्यतः मिलता है। बांस की बात करें तो बांस जो है बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, सिरोही आदि इलाकों में पाया जाता है। तो ये थे गौण वनस्पति जो मुख्य मुख्य वनस्पति जो राजस्थान में मिलती है। अब कुछ पुरस्कार जो वनों को बचाने के लिए, उनको प्रोत्साहन देने के लिए कुछ पुरस्कार दिए जाते हैं, तो उनमें मुख्य मुख्य पुरस्कार है इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी वृक्ष मित्र पुरस्कार, राजीव गांधी पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार, अमृता देवी विष्णु स्मृति पुरस्कार तथा कैलाश सांखला वन्यजीव संरक्षण पुरस्कार। ये चारों पुरस्कार हैं जो मुख्य रूप से दिए जाते हैं राजस्थान के अंदर। तो आपको इनके बारे में अलग से जब पुरस्कार पढ़ेंगे तो इनके बारे में और पढ़ लेंगे डिटेल के अंदर। थैंक यू फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। यदि कोई आप सुझाव देना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट करें। Thank you.